श्रीमा धूम रेमेडियूस में आपका स्वागत है और हम आपको एक ऐसे देश के बारें बताएंगे जहां कॉन्डॉम से शराप तेयर की जाती है देश तो हम आपको बता देते हैं वो देश है क्यूबा और होँ पर कॉन्डॉम से कैसे बनाई जाती है और खौन बनाता हुआ हम आपको बता़ाता है बात क्यूबा की है क्यूबा में एक ऐसी वाइनिट्री है जहां शराप तयार करने के लिए कॉन्डॉम का इस परमाल कीया जाता है उस वाइन हाउस का नाम है अलकनैल अरकनेल वाइन हाउस के संचारट हैं और इस तिस एहतेवीज उनका ये कहना है कि जब तक जार के उपर कॉंड़म फुला रहता है मतलब कि वाइन तयार हुए है जब नीचे गिर जाता है तो हम समझते हैं कि प्रक्रिया पूरी हो गई अभी फलों में खमीर उठाने के लिए गैलन में अंगूर अद्रक और गुड़ल के फूल बरकर हर जग क्यूब पर एक कॉंड़म लगा दिया रहता है अमेरिका द्वारा लगाए गए वैपारिक प्रतिबंद के कारण यहां कई तरह के उत्पादों की भारी कमी है क्योंकि अमेरिका ने क्यूबा में बहुत सारे प्रतिबंद लगाये हुए तो उस प्रतिबंदों से निपटने के लिए लोग अपने पास मौजूद चीजों की जो चीजें हों को अनिक तरीकों से इस्तमाल करते हैं कॉंडम भी ऐसे ही उत्पातों में जया कि यह लोग कई तरह तरीके से इसका इसंप Ondo प्रतशन करते हैं कई बार मचुए ले मचली पकड़ने में सहुल्यत के लिए से इसका इसतमाल करते है यह बहुत खास तरीका है और रम के लिए दुनिया भर में मश्यूद क्यूबा के अलकनैल वाइन हूस में वाइन बनाने के लिए इस्तमाल किया जाता है अलकनैल की शुरुवात बहुत मामूली थी लेकिन अब यह एक बड़े कारोबार में तबदिल हो चुका है यहां सालान हजारों गेलेन वाइन का उदपादन होता है इसके जो मालिक का नाम है मैंने आपको बताई बताया ही और सितिस एह तेवीस और क्यों में भी 65 साल के असपास है पहले वो एक सुरच्छा अजिंसी से जुड़े हुए थे लेकिन नौकरी के बाद उन्हें वाइन बाने का काम शुरू किया आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि आपके जो वाइन है वो अमरूद जलकुम्भी और चुकंदर से भी तयार की जाती है आपको लिटली चुक उन्होंने एक शुड़ी सी वाइन रिश्रू की थी और अपने पत्नी बेटे और एक साहे के साथ मिलकर वाइन बनाते थे उहां पर क्या है कि उसके कड़िबंदिये इलाकों में उगने वाले कई फल और सबजियों के फ्लेवर वाइन तयार होती है तो रहतेवे इसके इस तरह से कॉंडम का इस्तमाल होता है अंगूर वली शराब या अंगूर वली वाइन बनाने के लिए तो धन्यवाद आप हमारी चनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंड दिशिए धन्यवाद